Sardar Bahadur Maharaj Jagat Singh ji के साथ 1948। हुजूर का डेरा में निवास 6 अप्रैल 1948। सरदार बहादुर साहिब 8 बजे से 11 बजे तक सुबह हर रोज भजन किया करते थे। अब 8 बजे सुबह ही बाहर बागों और खेतों में घूमने जाते हैं। फिर दोपहर तक हुजूर की बाहर वाली बैठक में बैठकर आने वाले लोगों से बातचीत करते हैं। शाम को 3 बजे सत्संग में तशरीफ ले जाते हैं, लेकिन सत्संग कभी बाबू गुलाब सिंह या कभी कोई और करते हैं। वहां से आकर मेरे दफ्तर में बैठकर डेरा का इंतजाम देखते हैं। मुझे सारा दिन चिट्ठियां लिखने लिखाने से ही फुर्सत नहीं मिलती। जब राज बदलता है और नया राजा आता है तो अलग-अलग लोगों पर उसका अलग-अलग असर होता है। जब हुजूर महाराज सावन सिंह जी ने बाबा जी के जाने के बाद गद्दी संभाली, यह बात जनवरी 1904 की है। उस वक्त उनके बहुत से गुरु भाई उनके खिलाफ हो गए। बीबी रुक्को ने उनकी सहायता की और वे सफल हुए। डेरा और सत्संग की जो रौनक हुई वह सबके सामने है। अगर अन्य लोग सफल हो जाते तो डेरा आज वीरान होता। इसी तरह अब भी कुछ नासमझ लोग बेकार की बातें करते हैं। यह नहीं सोचते कि हुजूर अपनी संगत में से सबसे उत्तम हस्ती को अपनी जगह नियुक्त कर गए हैं। उनको रुपए की परवाह नहीं है, क्योंकि उनकी अपनी पेंशन, बेटे का वेतन और जमीन की आमदनी उनके गुजारे से कहीं ज्यादा है और सारी उम्र हुकूमत करके थक गए हैं। एग्रीकल्चरल कॉलेज में अपने विद्यार्थियों में सबको बहुत प्रिय थे। उस वक्त भी विद्यार्थी उनको गुरुजी कहा करते थे। उनके लिए यह गद्दी ऐसी ही है जैसे किसी को जबरदस्ती उसकी मर्जी के खिलाफ राज सौंप दिया जाए, जिससे उसको बहुत ज्यादा नफरत हो। मगर गुरु का हुक्म और संगत की सेवा जैसे हुजूर महाराज सावन सिंह जी को बांधकर सत्संग का काम करने पर मजबूर करती थी, वैसी ही इनकी हालत है। 13 अप्रैल 1948। बैसाखी के दिन हजारों सत्संगी और जिज्ञासु डेरा में जमा हुए। दयालबाग से मेहता साहेब, उनके सेक्रेटरी, नामधारियों के नेता संत प्रताप सिंह, तरन तारन वाले भाई देवा सिंह, हुजूर के साहिबजादे सरदार बचंत सिंह और सरदार हरबंस सिंह, जो कि हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी के पुत्र हैं, तथा सरदार चरण सिंह और सरदार पुरुषोत्तम सिंह, जो कि हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी के पौत्र हैं, मौजूद थे।
पहले भोगवाणी पड़ी गई और उसके बाद सरदार बचन सिंह जी ने लाउडस्पीकर पर कहा कि हुजूर ने हुक्म दिया है कि उनके बाद सरदार बहादुर जगत सिंह साहिब उनकी जगह काम करेंगे, इसलिए मैं यह पगड़ी हुजूर महाराज जी की तरफ से सरदार बहादुर साहिब को पेश करता हूं कि यह हुजूर महाराज जी की तरफ से उनकी गद्दी नशीनी में पहनी जाए। सो वह पगड़ी सरदार बहादुर जी के सिर पर बांधी गई। सरदार बचंत सिंह जी ने केसर से सरदार बहादुर जी के माथे पर तिलक किया और पगड़ी पर भी कई जगह केसर लगाया। इसके बाद हुजूर महाराज जी के सेक्रेटरी ने हुजूर महाराज जी का तारीख 20 मार्च सन 1948 का आखिरी वसीयतनामा पढ़कर सुनाया कि उनके बाद सरदार बहादुर उनकी जगह गद्दी नशीन होंगे और सब काम करेंगे। इसके बाद सरदार बहादुर साहिब ने कहा कि यह पगड़ी आप लोगों की मदद से कायम रह सकती है। आप लोग भजन सिमरन करें और सेवा करें। इस तकरीर के बाद अरदास पढ़ी गई और कार्य समाप्त हुआ। 30 अप्रैल 1948। आज श्री गांधी, जो कि हुजूर महाराज सावन सिंह जी के नज़दीकी सेवकों में से एक हैं, ने कहा कि हुजूर महाराज जी थकते नहीं थे, कम खाते थे, कम सोते थे। जैसा कि कहा गया है कि योगी को कम खाना और कम सोना चाहिए। हुजूर सरदार बहादुर जगत सिंह जी महाराज अभी तक अपने ही कमरे में विराजमान हैं। हुजूर महाराज जी के कमरों में निवास करने नहीं आए। डेरा में हर रोज शाम के पाँच बजे डेढ़ घंटे के लिए सत्संग होता है। एक शब्द की व्याख्या हुजूर सरदार बहादुर खुद करते हैं और उनके वचन संक्षिप्त होते हैं। वे भजन सिमरन पर जोर देते हैं, लंबी लंबी कहानियां नहीं सुनाते, जैसे कि कुछ सत्संग करने वाले सुना सुनाकर लोगों को थका देते हैं। इसके बाद बाबू गुलाब सिंह जी हुजूरी वाणी या अन्य वाणी की व्याख्या करते हैं। ध्यान दें, हुजूरी वाणी सार वचन को उस जमाने में हुजूरी वाणी या हुजूरी पोथी कहते थे। आजकल गर्मी का मौसम और फसल की कटाई का समय है, इसलिए लोगों की संख्या ज्यादा नहीं होती। अभ्यासी लोग कहते हैं कि हुजूर महाराज जी अपने सब सेवकों को अंदरूनी तसल्ली देते हैं कि जो भी मेहनत से अभ्यास करेगा उसकी खूब मदद करेंगे। 20 मई 1948।
आगे कही गई चिट्ठी की नकल सुनने योग्य है। radhasoami दयाल की दया, radhasoami सहाय। चलेट 12 मई 1948। श्री हुजूर परमपिता श्री सतगुरु दीन दयाल radhasoami जी महाराज, कोटि कोटि radhasoami, मत्था टेकना कबूल करना जी। सतगुरु जी, तारीख 9 मई 1948, वक्त सवा नौ बजे रात इतवार के रोज मेरे पिता सरदार प्रताप सिंह जी चोला छोड़ गए हैं। जाती दफा उन्होंने फरमाया कि महाराज साहिब और सरदार बहादुर जगत सिंह साहिब आ गए हैं। फिर अपने हाथ से सबको प्रसाद दिलवाया। फिर बोलने लगे कि आप सब साहिबान ब्यास जाकर सरदार बहादुर जगत सिंह साहिब से तीन फुट पीछे रहकर मत्था टेकना और अर्ज करना कि प्रताप सिंह चला गया है। भरोसा है कि हुजूर ने संभाल कर ली होगी। आपका दर्शनाभिलाषी प्रहलाद सिंह। 4 जून 1948। सरदार बहादुर जी महाराज रोज शाम को साढ़े पाँच बजे अक्सर श्री गुरु ग्रंथ साहिब का एक शब्द लेकर सत्संग करते हैं। उनका नियम यह है कि पहले एक बार सारा शब्द दोनों पाठी पढ़ते हैं, फिर दोबारा एक एक कड़ी पढ़कर अर्थ किया जाता है, मगर संक्षिप्त और साफ-साफ। उसमें किस्से कहानियां बयान नहीं किए जाते। सिर्फ सिमरन भजन पर जोर दिया जाता है कि अपनी तवज्जो आंखों के बीच में रखकर सिमरन करो, शब्द को सुनने की कोशिश ना करो। जहां तक हो सके तवज्जो को आंखों के बीच से ना हटने दो और सिमरन करते जाओ। अगर कोई रोशनी दिखाई नहीं देती तो अंधेरे को ही देखते जाओ। यह देखना भी, जिसको निरत कहते हैं, मुश्किल बात है। ज्यों-ज्यों सिमरन से मन एक जगह टिकने लगेगा, निरत भी टिकती जाएगी। मगर शर्त यह है कि विचार पवित्र रहें। जब मन में गंदे विचार उठते हैं तो मन का आंखों के बीच ठहरना संभव नहीं हो पाता। इसीलिए सीधे साधे लोगों का मन आंखों के बीच जल्दी खड़ा हो जाता है। आलिम फाजिल यानी विद्वानों का मन चंचल और फैला हुआ होता है। उनको सिमरन के जरिए मन को ठहराने के लिए बहुत सख्त मेहनत करनी चाहिए। शब्द को पकड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अगर शब्द अपने आप आता है तो आने दो, मगर उसके पीछे ना भागो। न शब्द को पकड़ने के लिए सिमरन को छोड़ो, न निरत को आंखों के बीच से हटने दो।
अगर अंदर नजारे भी आएं तो भी सिमरन करते जाओ और निरत टिकाए रखो। अब सत्संग सुनने से लोग थकते नहीं। जब शब्द पूरा हो जाता है तो उसके बाद बाबू गुलाब सिंह जी स्वामी जी की वाणी सार बचन में से चेतावनी का एक शब्द लेकर अर्थ करते हैं और किस्से कहानियां भी बयान करते हैं। इस तरह सत्संग में दोनों रस मिल जाते हैं। आज हुजूर बाबा जी महाराज के सेवक और बड़े पुराने सत्संगी भाई मन्ना सिंह जी को सत्संग के लिए कहा गया। उन्होंने सतगुर कहें करो तुम सोई, मन के कहे चलो मत कोई, शब्द सार बचन में से लिया और सीधे साधे अर्थ किए। जब हुजूर बाबा जी महाराज ने डेरा पहले पहल आबाद किया तो भाई जी और बीबी रुक्को उनकी सेवा में रहते थे और इसलिए भाई मन्ना सिंह बाबा जी की बहुत सी कहानियां बयान करते हैं और यह भी बताते हैं कि जब उनके बाद हुजूर महाराज जी गद्दी नशीन हुए तो बाबा जी के कुछ सेवकों ने बहुत उधम मचाया। लेकिन अब सरदार बहादुर जी की गद्दी नशीनी पर ऐसी कोई घटना देखने में ही नहीं आई। 14 जून से 5 जुलाई 1948। आज आषाढ़ की संक्रांति है। पहले श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से बारह माह लिया गया। श्री हुजूर ने चैत्र से लेकर आषाढ़ महीने तक की व्याख्या कर दी। बाकी उसी तरह पढ़ा गया क्योंकि आज वड़ाइच गांव के पास एक साधु ने अपनी कुटिया में अखंड पाठ का भोग रखा था, जहां सरदार बहादुर जी महाराज को जाना था। हम वहां नौ बजे के करीब पहुंचे। पहले से ही दो साधु भोगवाणी पढ़ रहे थे। वहां और भी भेखधारी साधु मौजूद थे, जिनमें कुछ बुजुर्ग अच्छे हृष्ट पुष्ट थे। ऐसा मालूम हो रहा था कि उन सबको श्री गुरु ग्रंथ साहिब की वाणी का बड़ा अभ्यास है। उन दोनों पाठियों ने खूब ऊंचे स्वर से और अच्छे लहजे से शब्द पढ़े। फिर रागमाला खत्म करके जपजी साहिब पूरी पढ़ी। फिर राग गौंड महला पांच के कई शब्द पढ़े। उसके बाद आनंद साहिब पढ़ा, जिसके बाद अरदास के लिए सब खड़े हो गए। मालूम हुआ कि ये लोग उदासी साधु हैं और खालसा अकाली मत से इनकी अरदास अलग है। पहले तो एक बड़ा हट्टा कट्टा साधु, जिसे देखकर लगता था कि कभी थकेगा नहीं, आरती थाल में घी के नौ दिए जलाकर श्री गुरु ग्रंथ साहिब के आगे फिराने लगा। साथ साथ पहले गुरु नानक जी की आरती, गगन में थाल रवि चंद दीपक बने, तारिका मंडल जनक मोती पड़ी गई। फिर गुरु नानक के साथ साथ उनके दोनों साहिबजादों लक्ष्मी चंद और श्री चंद के अलावा बाबा गुरदित्ता और बाबा बुढ़ा जी को भी याद किया गया। फिर सिखों की आम अरदास प्रीतम भगौती सिमर कै पड़ी। उसके बाद जहां सिख लोग श्री गुरु ग्रंथ साहिब का और दसों गुरुओं वगैरह का ध्यान करके कहते हैं, बोलो जी वाहे गुरु, वहां ये लोग चारों वेदों वगैरह का भी नाम लेते हैं। यह मालूम हुआ कि ये लोग श्री गुरु ग्रंथ साहिब के मत को वेदांत से मिलाते हैं। काफी देर तक यही होता रहा। दसवें पातशाह की भी वाणी जबानी पढ़ते रहे। आगे कही गई चिट्ठी सुनने के योग्य है। नंदाचौर, जिला होशियारपुर, 15 जून 1948। radhasoami दयाल की दया, radhasoami जी सहाय। श्रीमान जनाब स्वामी जी महाराज साहिब, दस्त बस्त यानी हाथ जोड़कर radhasoami. निवेदन यह है कि जब से श्री हुजूर जी चोला छोड़ गए हैं, मेरा दिल दुनिया से उदास ही रहता है। जो दया मेहर हुजूर महाराज जी ने हम पापी जीवों पर की है, वह बयान से बाहर है। हुजूर की बख्शिश के गुण जबान बयान नहीं कर सकती। हमारे माता-पिता वही थे। जब उनकी याद आती है तो दिल चाहता है कि दुनिया से कूच कर जाऊं, क्योंकि मेरा मन बड़ा गंदा, पापी और गुनाहगार है। सिमरन करने लगता हूं तो दुनिया के बुरे ख्यालात सामने लाता है और गुरु भक्ति से हटाता है। हुजूर की दया से पहले भजन सिमरन में कुछ कामयाबी थी, मगर अब भजन कुछ कम बनता है। पता नहीं ऐसे कितने बुरे कर्म और गंदे संस्कार हैं जिनकी वजह से यह हालत हो गई है। हुजूर की तरफ से तो हर वक्त दया मेहर आ रही है, मगर हम ही गुनहगार कुछ नहीं करते। रात को सोने पर स्वप्न अवस्था में मन बड़ी भयानक शक्लें सामने लाकर डराता है। यह दुनिया नाशवान मालूम होती है। अब दुनिया में दिल नहीं लगता क्योंकि मेरा मन बहुत गंदा है। सतगुरु जी ही जानते हैं कि मैं कितना गंदा महापापी जीव हूं, मगर सच्चे पातशाह ने तो कई दफा हजारों मुसीबतों से छुड़ाया है। आप अब मौजूदा सदगुरु हैं और ज़बानी बातचीत तो हम आप ही के चरणों में अर्ज करके पूछ सकते हैं। हालांकि हुजूर महाराज जी शब्द रूप में हमारे अंग संग हैं, मगर उनके दर्शन तो कमाई वाली रूहें ही कर सकती हैं।
अगर हम आपसे अर्ज ना करें तो कहाँ जाएं? हुजूर महाराज जी के चरणों में प्रार्थना की जाती है, मगर ना उनके दर्शन होते हैं और ना ही उनके चरणों में बातचीत हो सकती है। पापी पर दया मेहर करें। सिर्फ सदगुरु के चरणों का दिल में प्यार रहे, बाकी किसी चीज की जरूरत नहीं है। गुरु भक्ति में ही ध्यान रहे। जो नजारे पहले देखे थे वे अब नजर नहीं आते। महाराज जी की मौज है। जिस तरह आप सच्चे पातशाह फरमाएं वैसे ही किया जाए। आपके बिना हम कुछ नहीं कर सकते। अगर हुक्म करें तो बंदा एक माह के लिए डेरा आ जाए और जो थोड़ी सी सेवा हो सके करे, सत्संग सुना जाए। किस तरह भजन सिमरन में तरक्की हो। किसी दिन तो हुजूर की दया से भजन बनता है और कभी मन दुनिया के बुरे ख्यालात से भजन नहीं बनने देता। सिर्फ यही प्रार्थना है कि हुजूर जी के चरणों में प्रेम रहे। आप सच्चे पातशाह जो मुझे हुक्म लिखें उस पर अमल किया जाए। अगर किसी जगह भेजना हो तो बंदा हाजिर खिदमत यानी सेवा के लिए हाजिर है, क्योंकि मैं अकेला ही हूं। जिस सेवा पर हुक्म करें ताबेदार हूं, क्योंकि जहां भी रहना है आपको ही रखना है। मेरी एक और प्रार्थना है जो इस प्रकार है कि एक महीने में मेरी बहन को हुजूर ने दो दफा दर्शन दिए और जो कुछ सच्चे पातशाह ने फरमाया अर्ज कर देता हूं। एक दिन बारह बजे के करीब हमारी बहन को हुजूर ने स्वप्न में दर्शन दिए। उसने नाम नहीं लिया है, सिर्फ एक दफा महाराज जी के दर्शन किए थे। सो हुजूर साहिब ने फरमाया कि दुनिया तो कहती है कि ब्यास वाले संत चोला छोड़ गए, लेकिन उन मनमुखों को क्या पता कि मैं अपने सेवकों के अंग संग हूं और जो कुछ हो रहा है मुझे सब मालूम है। जो भजन सिमरन करते हैं उनका भी पता है और जो नहीं करते वह भी मुझे मालूम है। लेकिन भजन करने वालों की आगे से भी ज्यादा संभाल होगी। मैंने अपने सेवकों की खातिर उनके बुरे कर्मों का बोझ अपने शरीर पर भोगा और यह चोला मुझे छोड़ना पड़ा, क्योंकि इसमें अब काम नहीं चल सकता था। आप भजन सिमरन करो, आपको सदगुरु पर भरोसा रखना चाहिए। अब हम दूसरे चोले में सत्संग करेंगे और नाम देंगे, आपको नाम मिल जाएगा।
ब्यास में जाकर सत्संग सुनो और जो मेरी ताकत ब्यास में थी वैसे अब भी है। तुम मेरा ध्यान करती हो, इसलिए मैं तुमको नाम दूंगा। मैं पापी हूं, मगर सतगुरु जी इतने दीन दयाल हैं कि हमको ऐसी पुख्ता तसल्ली देते हैं, मगर हमको मन फिर भी अमल करने नहीं देता। जो कुछ है हुजूर जी के बस में है, हमारा उनके बिना कोई ठिकाना नहीं है। उन्होंने हजारों दुखों से छुड़ाया, मगर मुझ गुनाहगार ने कभी प्रेम प्यार से भजन सिमरन नहीं किया। अब आपके चरणों में विनती है कि जो हुक्म फरमाएं बंदा उस पर अमल करे। बराए मेहरबानी जवाब जल्दी बख्शिश करें। मेरा इस जगह दिल उदास रहता है। आप अंतर्यामी हैं, जिस तरह हुक्म करें दास ताबेदार है। सबको radhasoami. ताबेदार देसराज। एक दिन शाम के सत्संग में सरदार गोकुल सिंह ने नौवें गुरु साहिब का यह शब्द पढ़ा, हरजू राख लेओ पत मेरी, जम को त्रास पयो और अंतर, सरन गही किरपा निध तेरी। महापतित मुगध लोभी फुन, करत पाप अब हारा। पै मरबे को बिसरत नाहिन, तह चिंता तन जारा। किए उपाव मुकत के कारण, दह दिस को उठ ताया। काट ही भीतर बसै निरंजन, ताको मरम न पाया। नाहिन गुण नाहिन कछु जप तप, कौन करम अब कीजै। नानक हार परयो सरनागत, अभय दान प्रभ दीजै। देखो, प्रार्थना भी संतों को ही करनी आती है। हम मूर्ख पापी लोग भगवान के आगे प्रार्थना करना भी नहीं जानते। माणकों वाले उजागर सिंह, मलागर सिंह ने हुजूर महाराज जी के ज्योति जोत समाने के बाद श्री गुरु ग्रंथ साहिब का पाठ शुरू किया हुआ है। उनके बार बार कहने पर 5 जुलाई सोमवार का दिन भोग के लिए निश्चित किया गया। धूप सख्त तेज थी और गर्मी का जोर था। मैंने अर्ज की कि ये लोग मौसम नहीं देखते, संगत को इस गर्मी में सत्संग सुनने का क्या मजा आएगा। मगर 4 जुलाई की रात को बारिश हो गई और मौसम ठंडा हो गया। बड़े आराम से माणकों तक सफर किया और सत्संग किया गया। संगत खूब जमा थी। वहां से शाम को 7 बजे चलकर रात को 9 बजे यहां डेरा वापस आए। 12 से 13 जुलाई 1948।
पिछले दो दिन से तुलसीदास जी की रामचरितमानस में से मंगलाचरण लिया गया। मुसलमान लेखक किताब को बिस्मिल्लाह अल रहमान अल रहीम, यानी उस परमात्मा के नाम से जो दयालु और कृपालु है, से शुरू करते हैं। मगर संत चाहे मुसलमान हो, चाहे हिंदू, गुरु की महिमा से किताब को शुरू करते हैं। मौलाना रूम ने अपनी मसनवी का एक दफ्तर, यानी भाग, सतलोक की वंदना से शुरू किया और बाकी सब दफ्तर हुसामुद्दीन की वंदना से। ऐसे ही एक मुसलमान फकीर अपनी पुस्तक को इस प्रकार शुरू करता है। बनामे ऊ की ऊ नामे नदारद, बहर नामे की खवानी सरबर आरद। यानी उसको जो अनामी है, चाहे जिस नाम से भी पुकारो, वह सुनता है। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस को गुरु की महिमा से शुरू किया है कि गुरु कृपा सिंधु नर रूप हरि हैं, यानी वे दया मेहर के सागर हैं और मानो कुल मालिक ने मनुष्य का शरीर धारण कर लिया है। ऐसे ही साईं बुल्ले शाह ने फरमाया है, मौला आदमी बन आया। गुरु अर्जन देव जी ने भी फरमाया है, हर जियो नाम परयो रामदास। इस भेद का अंदर जाकर पता चलता है। बाहर से सदगुरु एक इंसान मालूम होते हैं। ख्वाजा हाफिज ने कहा है, दर पसे आईना तूती सिफ्तम दाश्तह अंध, यानी उन्होंने मुझे आईने के पीछे तूती की तरह रखा है। गुरु की तारीफ करने के बाद तुलसीदास जी ने कहा है कि संत जंगम तीर्थ होते हैं, यानी चलते फिरते तीर्थ हैं। दुनिया के तीर्थ तो एक ही जगह जमे रहते हैं, जैसे हरिद्वार, द्वारिका, अमरनाथ आदि। मगर फकीर, साधु, महात्मा चलते फिरते तीर्थ हैं और लोगों के दिलों की मैल धोते हैं। तीर्थ सिर्फ देह की मैल धोते हैं। उसके बाद सत्संग की महिमा की है, जैसे कि रामचरितमानस संतमत के उसूलों को ही बयान करती है। जो लोग तुलसीदास जी की रामचरितमानस तो पढ़ते हैं, मगर उसको पढ़कर गुरु की तलाश नहीं करते, न सत्संग में जाते हैं। उनको रामचरितमानस पढ़ने से कोई फायदा नहीं है। कालू दी बड़ का दौरा, 14 जुलाई 1948। आज सुबह के 8 बजे कार में हुजूर सरदार बहादुर जी महाराज, मैं, सरदार बचन सिंह जी, बाबू गुलाब सिंह और भाई शादी रवाना हुए। श्री हुजूर जी सरदार बचन सिंह जी की बड़ी इज्जत करते हैं, उन्हें सब जगह आगे रखते हैं।
चौदह जुलाई की सुबह बड़ी तेज बारिश हो रही थी, मगर आठ बजे बंद हो गई, इसलिए सफ़र में गर्मी की तकलीफ ना थी। मगर होशियारपुर से इधर नसराला का चौ यानी बरसाती नाला बड़ी तेजी से एक नहर की शक्ल में बह रहा था। दोनों तरफ लॉरियां, बैलगाड़ियां और कारें इंतजार में खड़ी थी कि कब पानी उतरे। हम वहां साढ़े दस बजे पहुंच गए थे, मगर साढ़े बारह बजे तक पानी का जोर कम ना हुआ। बाबू संसार चंद और डॉक्टर शंकर सिंह लॉरियों वाले होशियारपुर से रेलवे के पुल पर से गुजरकर हमारी तरफ आए, मगर बहुत देर बाद पानी के कम होने की उम्मीद थी, इसलिए वे चले गए। उनको कहा गया कि अगर चार बजे तक पानी कम ना हुआ तो हम वापस डेरा चले जाएंगे, कम हो गया तो आ जाएंगे। मगर उनके जाने के थोड़ी देर बाद ही एक लॉरी पानी में से गुजरकर पार हो गई और बहुत से मजदूर हमारी कार को पानी में से गुजारने को आ गए। आगे रस्से बांधकर कार को आराम से पार कर दिया। बाबू संसार चंद और डॉक्टर शंकर सिंह अभी शहर ना पहुंचे होंगे कि हम सदगुरु की दया से वहां पहुंच गए। बहुत सी संगत गगरेट के रास्ते से चौ पर मौजूद थी, उनको दर्शन देकर आगे रवाना हो गए। मंगोवाल गगरेट की संगत को दर्शन देकर सवां पर पहुंचे। वहां पानी ज्यादा ना था, उसको कुछ दिक्कत से पार करके सवां के पार दुकानों पर आ ठहरे। सबको भूख लगी थी। चार बजने वाले थे। वहां पास ही आम वालों की दुकान थी, जिसके आम बहुत मीठे थे। पास ही कुआं था और एक तख्तपोश था। जो खाना घर से लाए थे सबने बड़े आराम से खाया, खूब आम चूसे। दुकानदार ने बताया कि ये दुकानें मुबारकपुर में हैं, यानी मुबारकपुर मौजे के बन्ने यानी हद में है। आगे जाकर मुबारकपुर गांव से जहां से दाएं हाथ को अंब को सड़क जाती है, वहां बहुत सी संगत जमा थी। वहां पांच सात मिनट ठहर कर आगे बढ़े, पर भरवाई से दो मील इधर चढ़ाई पर कार ने जवाब दे दिया। वहां दो घंटे लग गए। आखिरकार नजदीक के गांव से बड़ी मुश्किल से पानी का इंतजाम करके इंजन का पानी तब्दील करके चिंतपूर्णी पहुंच गए। शाम हो गई थी। वहां से आगे जहां चढ़ाई आई तो कार रुक गई। धर्मसाल महंता के नजदीक फिर रुक गई तो वहां के लोग जो जालंधर में कारोबार करते हैं बड़ी हमदर्दी से पेश आए।
कार के एक दो ड्राइवर भी वहां रहते हैं, उन्होंने मदद की, कार चलाई, मगर फिर तेलियों के घरों के पास सख्त चढ़ाई है, वहां आकर फिर कार ऐसी रुकी कि दो बज गए। कालूदी बड़ से बहुत सी संगत आ गई। उनकी मदद से कार को मुश्किल से कालूदी बड़ के नीचे जोहड़ के पास पहुंचाया और वहां कार को छोड़कर रात के 12 बजे यहां पहुंचे और दूध पीकर सो गए। 18 से 25 जुलाई 1948। मैं कालूदी बड़ से किसी जरूरी काम के लिए वापस आ गया। 25 जुलाई को डेरा पहुंचकर पता चला कि वहां 20 जुलाई को जन्मदिन मनाने के लिए दस हजार से ज्यादा लोग जमा हुए और बड़ी रौनक रही। वहां से वापसी पर गगरेट में बड़ी भीड़ हुई और वहां सत्संग कई हजार लोगों ने सुना। कालूदी बढ़ जाने से पहले तुलसीदास जी की रामचरित मानस में से वह प्रसंग लिया गया जहां रामचंद्र जी वनवास को जाते हुए रास्ते में गुह के गांव के पास पहुंचे। गुह ने अर्ज की कि हुजूर मेरे गांव तशरीफ ले चलें और रात को मेरे गरीब खाने में आराम करें। रामचंद्र जी ने फरमाया कि हमने प्रण किया है कि चौदह वर्ष तक किसी आबादी में नहीं रहेंगे, हम यहीं गांव के बाहर रात काटेंगे। इसलिए गुह ने वहीं घास फूस की झोपड़ी बनाकर उनके सोने का प्रबंध किया। उसके बाद लक्ष्मण जी के साथ तीर कमान लेकर पहरा देने लगे। उस समय राम और सीता को जमीन पर सोया देखकर लोगों को आश्चर्य हुआ, क्योंकि सीता पिता जनक जग विदित प्रभाव, ससुर सुरेश सखा रघुराऊ, रामचंद पति सो बैदेही, सोवत मही विधि बाम न केही, सिय रघुबीर की कानन जोगु, करम प्रधान सत्य कह लोगु। जिसके पिता जनक हैं, जिनका प्रताप सारी दुनिया में मशहूर है, जिसके ससुर राजा दशरथ और जिसके पति रामचंद्र जी हैं, मिथिला नगरी की वह राजकुमारी जमीन पर सो रही है, तो फिर तकदीर को क्यों ना उल्टा कहा जाए? क्या राम और सीता वन में भटकने के योग्य हैं? सब लोग यही कहते हैं कि इस दुनिया में कर्म प्रधान है, यानी हर एक रूह अपने किए हुए कर्मों के अधीन है। जो जो पाप पुण्य हमने पिछले जन्मों में किए हैं, वे इस जन्म में प्रारब्ध बनकर हमें सताते हैं। ऐसा देखकर गांव के सरदार जो लक्ष्मण जी के साथ पहरा दे रहे थे, बड़े ही दुखी हुए। तब लक्ष्मण जी बोले, काहू ना कऊ सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। भाई, कोई किसी को सुख दुख नहीं दे सकता। सब लोग अपने किए हुए कर्मों को भोगते हैं। वे क्या-क्या भोगते हैं सो फरमाते हैं।
जोग वियोग भोग भल मंदा, हित अनहित मध्यम भ्रम फंदा। जन्म मरण जह लग जग जालू, संपति विपति कर्म अरु कालू। धरनी धाम धन पुर परिवारू, सरग नरक जह लग बेहबारू। देखिए सुनिए गुनिए मन माही, मोह मूल परमारथ नाही। जैसे सपने में इंसान भिखारी और शहंशाह हो जाता है, जब जागता है तो ना नफा होता है ना नुकसान। ऐसे ही सब इस दुनिया का धोखा है, इसमें असलियत यानी परमार्थ नहीं है, इसलिए किसी को दोष नहीं देना चाहिए। इसके बाद अगले दिन फिर उसके आगे का वह प्रसंग लिया गया जहां रामचंद्र जी से ऋषि वाल्मीकि मिलते हैं और रामचंद्र जी उस सुनसान जंगल में उनसे पूछते हैं कि हे ऋषि, मैं कहाँ रहूं? इस पर वाल्मीकि जी क्या मनोहर जवाब देते हैं। पूछे हूं मोही कि रहो कहाँ, मैं पूछत सकुचाऊं, जहां न होहु तहां देहु कही, तुम ही दिखावो ठाऊं। यानी आप मुझसे पूछते हैं कि मैं कहाँ रहूं, मैं शर्मिंदा होकर यह पूछता हूं कि वह जगह मुझे बता दें जहां आप नहीं रहते। आगे वाल्मीकि जी फरमाते हैं, तुम ऐसे लोगों के हृदय में रहो जो सब कर्मों का फल सिर्फ यह चाहते हैं कि हमारी राम के चरणों में प्रीत हो, जो गुरु को तुमसे बड़ा समझते हैं, जिनमें काम, क्रोध, अहंकार, मस्ती, मोह, लोभ, राग, द्वेष यानी रगबत और नफरत नहीं है, जिनमें छल फरेब नहीं, जो सबके प्यारे, सबका भला चाहने और करने वाले हैं, जिनके लिए सुख दुख, प्रशंसा और निंदा एक समान है, जो पराई औरत को मां बहन समझते हैं और पराई दौलत को जहर समझते हैं, जो दूसरे का इकबाल या सौभाग्य देखकर खुश होते हैं और दूसरों की मुसीबत देखकर दुखी होते हैं, जो गुरु को दोस्त, मालिक, मां बाप सब कुछ समझते हैं, जो दूसरों के दोषों पर ध्यान ना देकर उनके गुणों को ग्रहण कर लेते हैं, जो साधु और गाय के लिए अपने ऊपर मुसीबत ले लेते हैं और जो दुनिया में अकलमंदी से और नीति से गुजारा करते हैं, जिनको सब तरह से तुम्हारा ही भरोसा है, जो जाति पांति, धन दौलत, मान बढ़ाई, कुटुंब घर बार को दिल से निकालकर तुमसे लिव लगाते हैं, जिनको स्वर्ग या नरक की इच्छा नहीं, यानी जिनको सिवाय तुम्हारे कभी कुछ नहीं चाहिए, उनके दिल में जाकर बसो।
अब सोचो कि जो लोग यह शिकायत करते हैं कि गुरु का ध्यान नहीं आता, वे सोचें कि उनमें पहले कहे गुण हैं, अगर नहीं तो गुरु उनके अंतःकरण में कैसे आएगा और कैसे उसका ध्यान जमेगा और अभ्यास में तरक्की होगी। यह बड़ा ही कठिन रास्ता है। तुलसी साहिब कहते हैं, एक दिल लाखों तमन्ना, उस पे और ज्यादा हवस, फिर ठिकाना है कहाँ उसके टिकाने के लिए। मौलाना रूम ने भी अपनी मसनवी में गुरु का ध्यान ना आने की वजह लिखी है। 31 जुलाई 1948। आज हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी का जन्मदिन मनाया गया। शाम को हुजूरी वाणी में से काल ने जगत अजब भरमाया, मैं क्या क्या करूं बखान लिया गया। हुजूर महाराज सरदार बहादुर साहिब प्रोफेसराना अंदाज में व्याख्या करते हैं, ज्यादा इधर उधर की बातों में नहीं जाते। गुरु भक्ति और नाम भक्ति पर जोर देते हैं और बार बार फरमाते हैं कि आम सत्संगियों के लिए यह नियम है कि आंखों के बीच ध्यान जमाकर पांच नामों का सिमरन करें। सिमरन के समय सदगुरु के स्वरूप का ध्यान करने की कोशिश ना करें। अगर कुछ भी दिखाई नहीं देता तो अंधेरा तो दिखाई देता है, उसको ही देखते रहें और पांच नाम का सिमरन उस अंधेरे में ही करते रहें और जब रोशनी आ जाए तो रोशनी पर ही ध्यान दें। बाकी जो थोड़े से संस्कारी सत्संगी पहले जन्म की कमाई वाले होते हैं, उनको पाँच दस मिनट सिमरन के बाद खुद ब खुद अंतरी स्वरूप का ध्यान आ जाता है, अतः उनको ध्यान करना चाहिए। सत्संग के बाद कवि दरबार हुआ, जिसमें मुझे बहादुर सिंह साधु की एक कविता पसंद आई, जो अक्सर खालड़ा भिखी विंड की तरफ सत्संग करने के लिए जाया करते हैं। वह कविता खूब आनंददायक थी। कवि लोग तो बहुत से थे, सबको तीन तीन चार चार मिनट दिए गए, कुछ बाकी रह गए। उनकी कविताएं दूसरे दिन सुबह के सत्संग से पहले सुन ली गई। एक अगस्त 1948। आज के मासिक सत्संग में हाजिरी बहुत ज्यादा थी। ऊपर से देखने पर ऐसा मालूम होता था कि आदमी और औरतों का समुद्र है। सत्संग हॉल के पश्चिमी मैदान की दोनों दीवारों के बीच और बरामदों में लोग खचाखच भरे हुए थे। लंबाई के रुख सत्संग के चबूतरे से कच्चे कोठों तक लोग बैठे हुए थे। मौसम बहुत सुहावना था। बादल हल्का हल्का गरज रहा था, बारिश ना थी। जितनी देर सत्संग होता रहा बारिश बंद रही।
मन रे मान बचन इक मेरा, हुजूरी वाणी में से लिया गया। सरदार बहादुर साहिब ने खूब मनमोहक रूप से व्याख्या की, न लंबी न छोटी। इसके बाद तीसरी पातशाही गुरु अमरदास जी का शब्द श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से लिया गया और सत्संग समाप्त हुआ। चूंकि हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी चोला छोड़ गए हैं, कुछ सत्संगी पूछते हैं कि ध्यान किसका करें। वास्तव में असली गुरु तो शब्द है, लेकिन जिस गुरु से नाम लिया है ध्यान उसी का करना चाहिए। बीबी रुक्को जी की एक बात ध्यान के बारे में मुझे याद आ गई। बीबी रुक्को जी ने चाचा जी से नाम लिया था। चाचा जी ने उनको अपने गुरु भाई बाबा जयमल सिंह जी को सौंप दिया। सो वह कई साल तक बाबा जी महाराज के जन्मस्थान घुमान गांव में उनकी सेवा करती रही और जब वे यहाँ डेरा आकर रहने लगे तो डेरा में भी सेवा करती रही। जब दिसंबर 1903 में हुजूर बाबा जी ने चोला छोड़ा तो हुजूर महाराज सावन सिंह जी गद्दी नशीन हुए। उन्होंने तीन संतों की सेवा की और इस बात पर उन्हें गर्व था कि वे हुजूर माताजी यानी स्वामी जी महाराज की धर्मपत्नी जी की सेवा में भी रही थी। एक दिन सुबह को मेरे सामने कहने लगीं कि आज तो तीनों चोलों में से कोई भी चोला दिखाई नहीं दिया, जिसका मतलब यह है कि ना तो चाचा जी, ना बाबा जयमल सिंह जी, ना हुजूर महाराज सावन सिंह जी का स्वरूप अंदर दिखाई दिया। कई बार गुरु के चोला छोड़ जाने के बाद उनके उत्तराधिकारी यानी जानशीन जिनकी संगत की जाए तो उनके स्वरूप के भी अपने गुरु के स्वरूप के साथ अंदर दर्शन होते हैं, लेकिन ध्यान अपने सदगुरु का ही करना चाहिए जिनसे नामदान की बख्शिश मिली हो। जहां तक शुरू के अभ्यास का ताल्लुक है, गीता और सुरत शब्द का मार्ग मिलते जुलते हैं। गीता में भगवान कृष्ण ने फरमाया, भ्रुवोर मध्ये प्राणामावेश्य सम्यक स तम परम पुरुषमुपैति दिव्यम। अभ्यासी दोनों भौहों के बीच प्राणों को जमाकर मेरा ध्यान करके बैठे। जिन्होंने श्री कृष्ण को देखा ही नहीं, वे कैसे ध्यान करें? हाँ, उनको चाहिए कि ध्यान दोनों भौहों के बीच जमाकर बैठें। तब आहिस्ता आहिस्ता ज्यों-ज्यों ख्याल एकाग्र होगा, रोशनी दिखाई देने लगेगी। लेकिन यह वर्षों की मेहनत का कठिन काम है। अक्सर लोगों को यह अभ्यास छह महीने या साल तक करने के बाद भी जब कोई रस नहीं आता तो वे इसे छोड़ देते हैं, जो उनकी गलती है। संत फरमाते हैं कि जो नाम वे बताते हैं उसका सिमरन दोनों भौहों के बीच ध्यान जमाकर करो, यह उससे आसान है।
मन सिमरन में लगा रहता है और इस हालत में उसका बाहर जाना इतना आसान नहीं जितना कि सिर्फ बाहों के बीच ध्यान जमाकर बैठने में है। जब रोशनी आ गई तब गीता सिर्फ रोशनी पर ध्यान देने को कहती है। संत फरमाते हैं कि जब रोशनी आएगी तो आवाज भी साथ ही आएगी। रोशनी को देखते रहो और आवाज को सुनते रहो। इससे मन को दो रकाबों पर सवारी मिल जाती है और सफर आसान हो जाता है। रकाब यानी घोड़े का हलका जो घोड़े की जीन में दोनों तरफ लटकता रहता है और जिस पर पांव रखकर सवार होते हैं। मन अनेकता का आशिक है। जो लोग मन को एकाग्र करना चाहते हैं उनको चाहिए कि मन की इस बुरी आदत को रोकें। मन किसी एक चीज पर सब्र नहीं करता। खाने पीने में भी बदलाव चाहता है, बल्कि कभी रोटी मांगता है, कभी परांठा, कभी पूड़ी, कभी दाल, कभी सब्जी, कभी खीर। कोई भी मजा देर तक लेता रहे तो उसके लिए वह बेमजा हो जाता है। भोगों में भी बदलाव चाहता है, बोलचाल में भी। इस तरह हर एक इंद्रिय के विषय में पदार्थों में बदलाव चाहता है। यही नहीं, विचारों में भी चंचलता है। एक मिनट में सैकड़ों विचार लाता है। किसी विचार पर ठहरता ही नहीं। इसलिए इसको रोकना कठिन है। इसको युक्ति से बस में करना चाहिए। पहले भोगों के लिए चंचलता को रोको। आज दाल से रोटी खाई तो कल कहेगा कि मुझे दाल नहीं बल्कि सब्जी चाहिए। अगर दाल हो तो दाल भी अलग-अलग तरह की चाहता है। इसी तरह सुगंध, धन दौलत, मकान, औलाद, राग रंग, तमाशे सब कामों में तब्दीली मांगता है। विचारों में बदलाव या चंचलता तो इसकी आदत है। इसका मंत्र है सिमरन या जाप, अगर ध्यान से कोई कर सके। 17 अगस्त 1948। आज शाम को एक सिख रागी हारमोनियम वाला और उसके साथ एक नौजवान तबले वाला भैनी साहिब की तरफ से सत्संग में आए। आजकल बाबा बकाला में सालाना मेला हो रहा है जो 19 अगस्त पूर्णमासी को समाप्त होगा। इसलिए बहुत से लोग जो मेले में आते हैं डेरा में भी आ जाते हैं। सत्संग समाप्त होने के बाद इस रागी को जो अपनी कला में माहिर मालूम होता है 20-25 मिनट का समय दिया गया। रागी का दावा है कि जब भैनी साहिब में 14-15 साल पहले राग विद्या का जलसा हुआ था तो उसका नंबर अव्वल आया था और उसको एक कीमती घोड़ी इनाम दी गई थी। हुजूर महाराज भी इस जलसे में शामिल हुए थे और उन्होंने भाषण भी दिया था।
उस रागी ने गौड़ी राग सुनाया। राज में राज, जोग में जोगी, तप में तपिसर, गृहस्थ में भोगी। इसका मतलब यह हुआ कि मानो परमात्मा सर्वव्यापक रूप से हर एक रस का मजा ले रहा है। इसके बाद सूही राग में से सुनाया, कोई आण मिलावे मेरा प्रीतम प्यारा, हौं तिस पे आप विचाई। सबने पसंद किया, उसको इनाम देकर विदा किया। हुजूर सदगुरु जी पर बड़ी श्रद्धा जाहिर की कि मुझे आपका दर्शन ही काफी है। उसने कहा, हीर से किसी ने पूछा था कि तुमने दुनिया में आकर क्या लिया, तो हीर ने जवाब दिया कि मैं रांझा खटिया। 21 अगस्त 1948। आज शाम के सत्संग में तीसरे गुरु साहिब की वाणी आई, कौड़ी बदले जन्म गवाया, चीनस नाही आपे। अपनी सारी उम्र व्यर्थ कामों में बर्बाद कर दी, अपने आप की खोज ना की। इसी तरह हजरत ईसा ने कहा है कि इंसान का जन्मजात कर्तव्य यह है कि अपने मालिक से मिले, मगर दुनिया के फानी यानी नाशवान धंधों में फंसकर सारी उम्र बर्बाद करके हाथ मलता हुआ चला जाता है। अगर किसी से पूछो कि तुम कौन हो, कोई तो गर्व से कहता है कि मैं अंग्रेज हूं, दूसरा कहता है मैं जर्मन हूं, तीसरा कहता है मैं मुसलमान हूं, चौथा कहता है मैं हिंदू हूं। कोई यह नहीं कहता कि मैं रूह हूं और कुल मालिक की अंश हूं। कुल मालिक की अंश होने पर गर्व नहीं करते, जर्मन, अंग्रेज, अमेरिकन होने पर गर्व करते हैं। स्वामी जी ने फरमाया है, लाज करी तो मन के कुल की, सुध भूली सब अपने कुल की। 22 अगस्त 1948। आज रानी लक्ष्मीबाई राजवाड़े अपनी बहू बीबी इंदुमती के साथ ग्वालियर से तशरीफ लाईं और एक हफ्ता डेरा में रहकर सत्संग सुनती रहीं। यह पुराना सत्संगियों का खानदान है। वह हुजूर महाराज जी के ज्योति जोत समाने के बाद पहली बार आई थीं, मगर हुजूर सरदार बहादुर जी महाराज के सत्संग सुनकर बड़ी खुश हुई और मुझसे कहने लगीं कि ब्यास अब भी रूहानियत का केंद्र रहेगा। मुझे हुजूर महाराज के चले जाने के बाद डेरा में कोई बदलाव नजर नहीं आता। सब कारोबार पहले की तरह चुपचाप शांति से हो रहा है। एक दिन हुजूर Sardar Bahadur Maharaj Jagat Singh Ji ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से माया और भक्ति का शब्द लिया। जैसे तुलसी साहिब ने अपनी घट रामायण में ज्ञान और भक्ति की तुलना की है, ऐसे ही गुरु अर्जन देव जी ने भी आसा राग में माया और भक्ति की तुलना की है।
सो वे फरमाते हैं कि माया से जिन लाई प्रीत सोई फिर खाया, जिन सुख बैठाली तिस भौ बहुत दिखाया। पाई मीत कुटुंब देख विवादे, हम आई वसगत गुर प्रसादे। अब आगे माया जिस तरह नचाती है उसका बयान करते हैं। एक फिरे उदासी तिन काम व्यापै, एक संचय गिरही तिन होए न आपे, एक सती कहावे तिन बहुत कलपावे, हम हर राखे लग सतगुर पावे। तप करते तपसी पुलाए, पंडित मोहे लोभ सबाए, त्रैगुण मोहे मोह्या आकाश, हम सतगुर राखे दे कर हाथ। ज्ञानी की होए वर्ती दास, कर जोड़े सेवा करे अरदास। और कहती है, जो तू कहे है सो कार कमावा, जन नानक गुरमुख नेड़ न आवा। अब भक्ति का वर्णन करते हैं। ससु ते पिर कीनी वाख, देर जिठानी मुई दुख संताप। घर के जिठेरे की चूकी काण, पिर रखिया कीनी सुगड़ सुजान। सुनहो लोका मैं प्रेम रस पाया, दुर्जन मारे वैरी संघारे, सतगुर मोह को हर नाम दिवाया। यानी मेरे आदमी भी उसने तार दिए। फिर फरमाते हैं, माया कैसे जीती? प्रथमे त्यागी हौमे प्रीत, दुतिया त्यागी लोगा रीत, त्रैगुण त्याग दुर्जन मीत समाने, तुरिया गुण मिल साध पछाने। भक्ति की महिमा। निज भगती सीलवंती नार, रूप अनूप पूरी आचार, जित ग्रह वसे सो ग्रह शोभावंता, गुरमुख पाई किनै बिरले जनता। सुकरनी कामण गुर मिल हम पाई, जज काज परथाए सुहाई। जिचर वसी पिता कै साथ, तिचर कंत बहु फिरे उदास। कर सेवा सतपुरख मनाया, गुर आणी घर मैं तां सरब सुख पाया। सब परवारे माहे श्रेष्ठ, मती देवी देवर ज्येष्ठ। धन सो गृह जित प्रगटी आए, जन नानक सुखे सुख विहाए। अब फिर माया का नाच बताते हैं। मता करो सो पकन न देई, शील संयम कै निकट खलोई। किसी निश्चय को पूर्ण नहीं होने देती।
वेस करे बहुरूप दिखावै, ग्रह बसन न देई वख वख भरमावै। घर की नायक कर वास न देवे, जतन करो उरझाए परेवै। यह माया इस शरीर की मालिक होकर रूह और मन को अंदर नहीं टिकने देती। अगर कोशिश करते हैं तो बहुत रुकावटें डालती है। तुर्की पेजी आई आमर, नौखंड जीते सब थान थनंतर। होछी शरण पया रहन ना पाई, कहो मीता हो कै पै जाई। जब गुरु की शरण गए तो कार मेरा एह नाइक हमारी, एह आमर हम गुर किए दरबारी। यही माया हमारी नौकर बन गई और गुरु की महरम यानी रहस्य जानने वाली और दरबारी हो गई। सात सितंबर 1948 बरखुरदार जगजीत सिंह, सुपुत्र सरदार हरबंस सिंह का देहांत कई रोज पहले सिरसा में हो गया। संतों के घराने में जन्म लेकर भी कर्म और काल ने बेचारे का पीछा नहीं छोड़ा। जब तेरह दिन का था, ऑपरेशन करना पड़ा और जवानी तक सारी उम्र बीमारी में ही गुजरी। बड़ा नेक लड़का था। दुनिया तो उसने देखी ही नहीं थी। मानो काल और कर्म का कर्जा देने आया था और देकर अपने घर सतलोक को चला गया। कर्म प्रधान सत्य कह लोगू। हुजूर महाराज जी जब उसको बीमार देखते तो कहते, जब इंसान कर्म करता है तो आगा पीछा नहीं देखता। बेशक हम दुनिया के लोग जब काम, क्रोध, लोभ के बस में आ जाते हैं तो अंधे होकर पाप करते हैं और जब पाप की सजा भोगनी पड़ती है तो रोते हैं। कई बार संत भी उसमें दखल नहीं दे सकते। कर्म का कानून बड़ा ज़बरदस्त है। इसलिए कहा है, मन न करदम क्षमा हजूर बकुनेद, यानी हमने नहीं किया, तुम सचेत रहो। जो लोग कर्म करते समय सावधानी रखते हैं, उनको मौलाना रूम ने मर्दे हाजिम कहा है और मर्दे आकबत बी अजायब बंदा ईस्त, यानी परलोक पर नज़र रखने वाला अजब बंदा होता है। मगर यह वही कर सकता है जिस पर मालिक कुल की दया हो, अपना बस नहीं। गिरिधर कवि ने कहा है, पुण्यवान जन होए जो, ताकि कहा पछान, ईश्वर डर जा के हृदय, पुण्यवान सोई जान।
बीबी रल्ली आज सिरसा से मातम पुरसी करके वापस आई। उसने आकर बताया कि मरने से तीन दिन पहले हुजूर के दर्शन बरखुरदार को होने लगे। अपनी माँ से कहने लगा कि यह जो कमरा है जिसमें मैं पड़ा हूँ, उससे भी बहुत उम्दा कमरा है। उसमें अम्मा जी यानी उसकी दादी साहिबा, बुआ जी की माँ और तीन चार और सत्संगिने बैठी हैं, जिनको डेरा में देखा है मगर नाम नहीं आते। और हुजूर महाराज जी हैं परंतु बोलते नहीं। फिर एक बार चौंक कर उठा तो पूछने पर बताया कि एक सिख वहाँ खड़ा है, मुझे बुला रहा है कि आ मेरे साथ चल। जब मैं चंद कदम उसके पीछे चला तो एक और सिख आ गया, कहने लगा इसके पीछे मत जा। मैं खड़ा हो गया तो वह पहले वाला सिख मुझे इशारों से बुलाता था और मैं उसकी तरफ जाना चाहता था कि उस दूसरे सिख ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा कि मत जा। इससे मैं चौंका हूं। अब सोचिए कि यह तो संतों की औलाद का हाल है कि यमदूत दूर से बुलाते हैं और हम लोग उनकी तरफ जाने से, हटाने से भी नहीं हटते, तो दुनिया के लोगों का क्या हाल होता होगा। वे बेचारे तो इस रास्ते से बिल्कुल बेखबर हैं और उनको कोई हटाने वाला भी नहीं। मौलाना रूम साहिब कहते हैं, बांगे गुला हस्त बांगे आशना, आशनाए कू कशद सुए फना, बांग मिदारत की हाँ ए कारवां, सुए मन आयद निक राहो निशां। यानी काल के आदमियों की आवाज दोस्त की आवाज जैसी है। ऐसा दोस्त जो मौत की तरफ खींचता है, वह पुकारता है, खबरदार ए गाफिल, मेरी तरफ आओ, यही रास्ता और मंजिल की निशानी है। गुर बिन घट में राह न चलना, डर और विघ्न अनेकन मिलना। आज सुबह आठ बजे mister A N Bali, Punjab National Bank के आर्थिक सलाहकार Sardar Santokh Singh Sahib, manager Punjab National Bank Jalandhar के साथ आए। बाली साहिब हुजूर सरदार बहादुर जी के पुराने मिलने वालों और हमजोलियों में से हैं। बहुत देर तक लायलपुर कॉलेज में बिताए दिनों की बातें करते रहे। बाली साहिब ने कहा कि आपने कभी झूठ नहीं बोला, कभी गुस्सा नहीं किया। जब देखा सारी रात भजन में बैठे दिखाई दिए। हम तो सोते रहते और आपसे कहते कि क्यों दुख उठा रहे हो। हुजूर सरदार बहादुर जी ने उनको खुद जाकर सत्संग घर दिखाया, जिसको देखकर वे बोले कि ऐसा शानदार हॉल पंजाब भर में नहीं देखा। खाना खाने के बाद बारह बजे वापस तशरीफ ले गए। चौधरी सोमाराम के फार्म का दौरा।
18 से 19 सितंबर 1948। सुबह 9 बजे डेरा से कार में बाबू गुलाब सिंह, सरदार बचन सिंह, मिस्त्री शादी, हुजूर महाराज सरदार बहादुर जी और दास डेरे से रवाना हुए। चलना तो आठ बजे था, मगर स्वर्गीय लाला हरनारायण जी की भाभी और भगवत स्वरूप की माता का देहांत पिछली रात को 11 बजे हो चुका था। उनका संस्कार करना था। जालंधर शहर में दाखिल हुए तो सेठ सेडूमल रास्ते में खड़े थे। उनके कहने पर उनकी दुकान के बालाखाने यानी ऊपर के कमरे में संगत को दर्शन देकर सरदार गुरदयाल सिंह की कोठी पर पहुंचे। वहां बेशुमार स्त्री पुरुष मौजूद थे। वहां आधे घंटे का समय देकर होशियारपुर की तरफ चल पड़े। रास्ते में आदमपुर, माणकों आदि की संगत को वक्त देते हुए बारह बजे से पहले पहले चौधरी सोमाराम के फार्म पर आ पहुंचे, जो होशियारपुर से गगरेट जाने वाली सड़क के दाएं हाथ को लगभग दो मील के फासले पर है। चौधरी सोमाराम और उसके सब भाई खानदानी मेलजोल और एकता का नमूना है। यही वजह है कि उनको अपने कुएं की जमीन से हजारों रुपए की पैदावार हर साल होती है। इस खुशहाली के साथ सदगुरु ने उनको दिल भी बड़ा उदार दिया है। आजकल जब आटा, चावल और घी इस कद्र महंगे हैं, उन्होंने बड़ी उदारता से हजारों आदमियों को जो सत्संग सुनने आए थे, दाल, रोटी, सब्जी, चावल की दावत दी और तीन दिन तक देते रहे। हजारों रुपए संगत की सेवा में खर्च कर दिए। इससे ज्यादा दौलत का अच्छा इस्तेमाल कोई क्या करेगा। श्री हुजूर सरदार बहादुर जी ने 18 सितंबर की शाम को एक और 19 सितंबर को दो सत्संग दिए। 19 सितंबर की शाम के सत्संग में कई हजार लोग शामिल हुए, क्योंकि उस दिन इतवार की छुट्टी थी और होशियारपुर से भी बहुत से लोग आ गए थे। पहले दिन जग में घोर अंधेरा भारी, दूसरे दिन नाम निर्णय और इस गुफा में अखुट पंडारा शब्द लिए गए। नाम निर्णय में हुजूर महाराज जी ने फरमाया कि जप की विधि किसी किसी को ही आती है, इसलिए जप तो बहुत से लोग करते हैं मगर किसी की आंख नहीं खुलती। अगर जप ऐसे किया जाए कि जप करते समय मन बाहर ना जाए और ध्यान दोनों आंखों के बीच टिका रहे, तो कोई वजह नहीं कि धीरे धीरे मन और रूह आंखों के पीछे स्थिर ना हो और समाधि ना लगे।
जो लोग माला फेरते हैं या जपजी आदि का जप करते हैं, उनका ध्यान जप के समय बाहर रहता है, इसलिए जप का फायदा नहीं होता। जप का उद्देश्य सिर्फ ध्यान को अंदर ले जाना है। जो लोग समझते हैं कि गीता या जपजी आदि पढ़ने का फल मरने के बाद मिलेगा, वे भूल करते हैं। पाठ का महत्व केवल ध्यान को बाहर से अंदर ले जाना है। अगर पाठ से ध्यान बाहर रहे तो पाठ का महत्व खत्म हो गया। श्री हुजूर जपजी का हवाला अपने सत्संग में खूब देते हैं और जपजी के शब्दों के ऐसे अर्थ करते हैं जो आम आदमी को नहीं सूझते। जैसे जपजी के शुरू में आया है कि आद सच, जुगाद सच, है भी सच, नानक होसी भी सच। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं कि हमारे अनुभव में एक ऐसी चीज आई है जो हमेशा से सच है और सच रहेगी। इसके बाद फरमाते हैं कि यह चीज ना तो सोच विचार और अक्ल का विषय है और ना ही भूखे रहकर, ना मौन धारण करके, ना चतुराई और सियानप से हासिल हो सकती है। सुबह को हरिजन बिरादरी के प्रतिनिधि हुजूर महाराज जी से शिकायत करने आए कि हिंदू लोग हमको अलग खाना खिलाते हैं, साथ बिठाकर नहीं खिलाते। हुजूर महाराज जी ने फरमाया कि यह सब आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा, जल्दी ना करो। संतों का मिशन सामाजिक सुधार नहीं है, वे तो नाम देकर दुनिया को इस संसार सागर से पार करने का मिशन लेकर आते हैं और नामदान में छूत अछूत का भेदभाव नहीं करते, सबका एक सा भला करते हैं। 20 सितंबर 1948। आज सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर डेढ़ घंटा सत्संग हुआ। हाजिरी कल इतवार की तुलना में आधी होगी। उसके बाद कार से भाई वजीरा के गांव माझी गए, जो यहां से छह मील दूर होगा। रास्ते में चो का रेत आया और कहा, यानी सूखी घास लगा हुआ था। खैर ज्यों-त्यों करके वहां पहुंचे। उस गांव के बहुत से सिख लोग सत्संग सुनने के लिए आ गए। हरिजनों के घरों में सत्संग हुआ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से शब्द लिया गया। हुजूर सरदार बहादुर जी ने भाई वजीरा के साथ आधे घंटे तक धूप में कई सत्संगियों के घरों का चक्कर लगाया। फिर वहां से अपने डेरे वापस आए और खाना खाकर फिर दोबारा सोमाराम के मकान के आंगन में श्री गुरु ग्रंथ साहिब का भोग डाला गया। उसके बाद सोमाराम के रिश्तेदारों को वक्त दिया जो अलग-अलग जगहों से आए थे और कार में सवार होकर जालंधर शहर में पंद्रह मिनट ठहर कर रात के आठ बजे के बाद डेरा आ पहुंचे।
हुजूर महाराज जी फरमाया करते थे कि मालिक तलाश में रहता है कि कोई उदार चित्त वाला हो तो उसको धन दौलत दूं, जो आप भी खाए और दूसरों को भी खिलाए। यह बात भक्त सोमाराम और उसके खानदान पर लागू होती है। जब खाना खिलाने वाले शक्कर बरता यानी बांट रहे थे तो किसी खाने वाले ने कुछ और शक्कर मांगी होगी तो बरताने वाले यानी बांटने वाले ने कहा कि और देने का हुक्म नहीं। इस पर सोमाराम का भाई अंदर से शक्कर की बोरी उठा लाया और खूब बांटी। डेरा में निवास 26 सितंबर 1948। आज मासिक सत्संग हुआ। बेशक आजकल किसान लोग खेती के काम में लगे हुए हैं, फिर भी हाजिरी काफी थी। श्री हुजूर सरदार बहादुर साहिब ने सार बचन radhasoami छंद बंद में से यह शब्द लिया, radhasoami धरा नर रूप जगत में, गुरु होए जीव चिताए। श्री हुजूर ने फरमाया कि आदमी का उस्ताद आदमी है। बचपन में माँ बाप, बहन भाई, यार दोस्त उस्ताद का काम देते हैं, फिर स्कूल मास्टर उसको तालीम देते हैं। इसी तरह परमार्थ की तालीम के लिए भी उस्ताद की जरूरत है। सत्संग की समाप्ति पर एक सत्संगी ने अपने रिश्तेदार की मौत का जिक्र किया कि मरने से कुछ समय पहले हुजूर महाराज जी ने दर्शन दिए। शब्द खुल गया, मगर उसको तकलीफ काफी हुई। घर वालों ने कहा कि सदगुरु से पूछो इतनी तकलीफ क्यों हुई। सदगुरु ने जवाब दिया कि तुमने तो सारी उम्र सरकारी नौकरी में रिश्वत लेकर लोगों का खून चूसा, यह उसकी सजा है। घर वालों ने कहा कि तुम सदगुरु से माफी मांग लो, तो सदगुरु ने फरमाया कि ये कर्म भोगने ही पड़ते हैं। स्वर्गीय निजामुद्दीन मुल्तानी हुजूर बाबा जी के पुराने सेवक एक किस्सा हजरत मोहम्मद साहिब का सुनाया करते थे कि एक दिन हजरत मोहम्मद साहिब को मक्के की मंडी में एक मस्त फकीर बैठा मिला। हजरत उस वक्त उम्र में बहुत कम थे। जब वह फकीर के पास से गुजरे तो फकीर हंसा और बोला, लो भाई, मोहम्मद भी खुदा के पास जा आया है। इस पर मोहम्मद साहिब को बड़ा आश्चर्य हुआ कि मैं तो अकेला ही खुदा की दरगाह में जाया करता हूं, इसको कैसे पता चल गया। जब उस रात चढ़ाई की तो खुदा से पूछा। खुदा ने जवाब दिया कि ए मोहम्मद, मेरे बहुत से भक्त हैं जो सब मुझसे मिलते हैं, मगर पैगंबरी का काम तुझसे ही लेना है। अगर यह फकीर लोगों को कहेगा कि मैं खुदा से मिलकर आया हूं तो कोई भी इसका एतबार नहीं करेगा। चूंकि तेरे पीछे मेरा हाथ है, तेरे कहने को सब मानेंगे। तू मेरा नियुक्त किया हुआ पैगंबर है।
उसको मैंने नियुक्त नहीं किया, वह मेरा भक्त ज़रूर है।